यूपी में जनपद Hapur के धौलाना विकासखंड क्षेत्र के गांव दहीपुर में स्थित कंपोजिट प्राथमिक विद्यालय में शर्मनाक मामला सामने आया। बताया जा रहा है स्कूल में पढ़ने वाली दलित समाज की दो छात्राओं ने दो शिक्षिकाओं पर स्कूली यूनिफॉर्म उतारकर निर्वस्त्र करने और किसी को बताने पर स्कूल से नाम काटने की धमकी देने का आरोप लगाया। जहां मामला संज्ञान में आने पर बीएसए ने दोनों शिक्षिकाओं को निलंबित कर दिया और मामले की जांच खंड शिक्षा अधिकारी को सौंप दी गई।
पूरा मामला ये है जी, पहले तो स्कूल में कोई पढ़ाई वढ़ाई नहीं हो रही है और ये पीछे से कोई ड्रेस व्रेस के बारे में आया था कि ड्रेस बच्चे इनकी पहनी दिखाओ सब है, तो उन्होंने मतलब बच्चे पे किसी पे भी ड्रेस नहीं थी उस समय।
जी। जी।
हमारी दो लड़की हैं, एक मेरे देवर की है, एक मेरी है, बस दो ही लड़की पे ड्रेस थी। उनकी ड्रेस उतार उतार के नंगी करके लड़की ने दूसरे को पहना रही थी। उनके फोटो लिए जा रहे थे कि पीछे दिखाना हमें, और हमारी लड़की की ड्रेस फट रही है, वो एक कंधा लटक रहा है उसका, वो ऐसे ही डोल रही थी। मैडम जबरदस्ती उतारी थी उसकी ड्रेस। लड़की मना भी कर रही थी कि मैडम मुझ पर चड्डी नहीं है, मैं नहीं उतारूंगी। उतारो, नहीं डंडी लेकर खड़ी हूँ, बजाऊंगी तुम्हें।
ज़बरदस्ती उनकी ड्रेस उतरवाई, तो उसके बाद क्या हुआ?
हाँ, उसके बाद तो पहना के बदल के बहुत देर काफी नंगी करे रखती है लड़की, और उनको पहराई, पहरा के फिर उनके घर के कपड़े पहना दिए। फिर ये दूसरे दिन हो जो हुआ।
अच्छा, तो ये बताइए, इसमें आपने शिकायत भी की गई थी, तो उसमें क्या कार्रवाई अब तक की?
हाँ, शिकायत हमारी बच्ची ने घर आके बताई हमें, मम्मी देखो मेरी ड्रेस फट रही है, और लड़की को ड्रेस पहनाई।
एक स्कूल का मामला इस तरह की शिकायत ये प्राप्त हुई थी, जिसका तत्काल संज्ञान लेते हुए दोनों शिक्षिका को निलंबित किया गया है। बाकी अभी जांच खंड शिक्षा अधिकारी मुख्यालय द्वारा कराई जा रही है। अब जांच रिपोर्ट आने पर ही उसकी जो अग्रिम कार्रवाई होगी वो की जाएगी।
अच्छा मैम, पीड़ितों का ये भी आरोप है कि अभी तक वो शिक्षिका उसी विद्यालय में पढ़ा रही है, निलंबित होने के बाद।
नहीं, निलंबित हो गई है, बट वो अपनी उपस्थिति वहाँ पर दे रही हैं।
ये अत्याचार हो रहे हैं स्कूलों में, ये अन्याय हो रहे हैं। दोनों मैडमों ने, वंदना ने और सुनीता ने, उनके बच्चों के दोनों उनके कपड़े उतरवाए हैं। अमृता और गुंजन के कपड़े उतरवा करके नंगी कर दी गई हैं बिल्कुल, और करीब 1 घंटा तक अपने 1 घंटा 2 घंटा कमरे में बैठाई गई हैं दोनों लड़की। उसके बाद में कपड़े उतरवा कर दूसरे बच्चों को इनके कपड़े पहनाए गए और इनके बच्चों की ड्रेस ही फाड़ दी गई है। वंदना ने और सुनीता ने इनकी ड्रेस ही फाड़ दी है। उसके बाद में इन्हें बच्चे ने धमकी दी है, अगर तुमने घर जाकर के बताई तो तुम्हारा स्कूल से नाम काट दिया जाएगा, और यहाँ से उस दिन से बच्चे भगा दिए स्कूल से।